और अब कुछ खबरें जिलों से। तृतीय लिंग समुदाय के कल्याण के लिए दुर्ग जिले में जागरूकता कार्यशाला का आयोजन किया गया। कार्यशाला में तृतीय लिंग समुदाय के सदस्य और सरपंच शामिल हुए। इसके माध्यम से थर्ड जेंडर समुदाय को विभिन्न कल्याणकारी शासकीय योजनाओं की जानकारी दी गई। साथ ही कार्यशाला में थर्ड जेंडर कल्याण बोर्ड की स्थिति, थर्ड जेंडरों के लिए पहचान पत्र, आवास, आजीविका, सामाजिक सुरक्षा, स्वास्थ्य सुविधा पाने के अवसर के संबंध में भी जानकारी दी गई। इसी तरह उन्हें थर्ड जेंडर प्रमाण पत्र, पहचान पत्र, ration card, passport, Aadhaar card और जन्म प्रमाण पत्र आदि बनवाने के लिए सरकार की प्रक्रिया के बारे में भी बताया गया। कोरिया पुलिस अधीक्षक प्रफुल्ल ठाकुर ने पीड़ितों की समस्या सुलझाने के लिए जनदर्शन की शुरुआत की, जिसमें जिले के सुदूर वनांचल ग्रामीण क्षेत्रों के पीड़ित भी अपनी शिकायत लेकर पहुँच रहे हैं। उनकी समस्याओं से रूबरू होने के बाद पुलिस अधीक्षक ने बताया कि आने वाले समय में लोगों की समस्याओं के निराकरण के लिए सभी डिवीजन में जनदर्शन शुरू किया जाएगा। उन्होंने कहा कि आम जनता के मन में पुलिस का भय न रहे, इसके लिए पुलिसिंग को बेहतर बनाया जाएगा। बलरामपुर जिले में कोविड वैक्सीनेशन के दूसरे डोज का महाअभियान चलाया जा रहा है। इसके माध्यम से एक लाख संतानवे हजार लोगों के टीकाकरण का लक्ष्य रखा गया है। जिले में कलेक्टर कुंदन कुमार के मार्गदर्शन में कोविड वैक्सीनेशन को लेकर लोगों को जागरूक कर उन्हें वैक्सीनेटेड किया जा रहा है। जिला मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर वसंत सिंह ने बताया कि जिले में कोविड टीकाकरण के दूसरे डोज को जिला प्रशासन एक त्योहार के रूप में मना रही है, जिसके लिए जिले में करीब 570 टीकाकरण केंद्र बनाकर लोगों को वैक्सीनेट किया जा रहा है। टीका लगवाने पहुँचे लोगों का कहना है कि इस अभियान से उन्हें काफी राहत मिल रही है।